नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार की सियासत इन दिनों भूमिहार जाति के इर्द गिर्द घूम रही है। दरअसल jdu के मंत्री ashok choudhary ने भूमिहारों का नाम लेकर बिढ़नी के खोते में हाथ डाल दिया है और जैसे ही उन्होंने भूमिहार समुदाय पर निशाना साधा, भूमिहार लॉबी उनके खिलाफ अब गोलबंद हो गई है और उन्हें खरी खोटी सुना रही है, चाहे वो किसी पार्टी के भूमिहार हों, यानी कि पार्टी से ऊपर उठकर जाति को लेकर भूमिहार समुदाय ashok choudhary पर हमलावर है। इसी मसले पर हम बात करने आए हैं एक्स आईपीएस अधिकारी amitab das जी से और जानते हैं कि ये कैसे देखते हैं इस पूरे प्रकरण को।
ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि राज्य सरकार का एक मंत्री जो एक जिम्मेदार पद पर हो, वो किसी जाति को इस तरह से निशाना बनाए, किसी जाति पर, पूरी जाति पर कटाक्ष करे, ये बहुत अशोभनीय है और कायदे से तो मुख्यमंत्री को इन्हें कैबिनेट से हटाना चाहिए। देखिए, मैं दर्शकों को पूरा ये मामला बताता हूँ, ये मामला है क्या। ये दो तीन दिन पहले jahanabad गए थे ashok choudhary, जो बिहार सरकार के मंत्री हैं, और jahanabad में ये jdu कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे, पार्टी के लोगों को। उसमें इन्होंने jahanabad लोकसभा सीट की चर्चा की। अब दर्शकों को मालूम हुआ कि jahanabad लोकसभा सीट से jdu के उम्मीदवार थे चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी और वो चुनाव हार गए राजद के सुरेंद्र यादव से।
जी,
तो उसी संदर्भ में ashok choudhary ने कहा कि देखिए, हम लोगों ने एक अति पिछड़ी जाति के उम्मीदवार को खड़ा किया था, लेकिन भूमिहार उसमें भगोड़ा हो गए। उन्होंने इसी शब्द का इस्तेमाल किया, भगोड़ा। और उन्होंने कहा कि उन लोगों ने वोट नहीं दिया और हमारा प्रत्याशी हार गया, और कुछ लोग जो थे वो बाहर चले गए थे उस समय, उन्होंने मतलब प्रचार में हिस्सा नहीं लिया, सहयोग नहीं किया वगैरह वगैरह। तो उसके बाद तो विवाद बढ़ा जो होना ही था, और यहाँ तक कि jdu ने, उनकी पार्टी ने भी पल्ला झाड़ लिया। jdu के प्रवक्ता ने कहा कि ashok choudhary खुद कटिहार लोकसभा सीट के प्रभारी थे, वहाँ कहाँ jdu को जिता सके। उन्होंने कहा कि ashok choudhary को तो बनी बनाई पार्टी मिल गई, jdu बनाने में उनका कोई योगदान नहीं है।
नीरज कुमार ने।
हाँ, नीरज कुमार ने। और इस तरह से बाकी लोगों ने भी उनको आड़े हाथों लिया, जो मतलब खुद को जो भूमिहारों का नेता मानते हैं, उन लोगों ने कहा। तो हंगामा हुआ। देखिए, इसके पहले, इसके पीछे की मैं राजनीति दर्शकों को समझाता हूँ। देखिए, jahanabad में एक विधानसभा सीट है घोसी, घोसी विधानसभा सीट।
जी जी
और ये जो ashok choudhary हैं, ये खुद तो दलित समुदाय से आते हैं, लेकिन इनके जो दामाद हैं सायन कुणाल, वो भूमिहार हैं, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी आचार्य किशोर कुणाल के बेटे हैं। तो ashok choudhary चाहते हैं कि वो अपने दामाद को, सायन कुणाल को, घोसी से विधानसभा का चुनाव लड़ाए।
उम्मीदवार
अपनी बेटी को तो समस्तीपुर का सांसद बना चुके हैं शांभवी चौधरी को, तो अपने दामाद को चाहते हैं घोसी में।
हम्म हम्म।
अब समस्या ये है कि jahanabad के एक और बड़े कद्दावर नेता हैं जगदीश शर्मा, वो चाहते हैं कि वो अपने बेटे को राहुल शर्मा को घोसी से चुनाव लड़वाएं।
जी।
मतलब एक म्यान में दो तलवार वाली बात हो गई है। तो इसलिए अशोक चौधरी चाहते हैं कि किसी तरह ऐसी कुछ बातें की जाए कि राहुल शर्मा का पत्ता साफ हो और इनके दामाद का मार्ग प्रशस्त हो जाए। तो ये जो बात उन्होंने कही थी, कुछ लोग बाहर चले गए, उन्होंने प्रचार नहीं किया, उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन माना जा रहा है राजनीतिक हलकों में कि जगदीश शर्मा पर ये उनका अटैक था, ये इशारा जगदीश शर्मा पर था।
इशारा है।
तो ये पूरी बात जो है वो घूम फिर के घोसी विधानसभा सीट की की राजनीति है। देखिए, कुछ भी हो, दामाद को चुनाव लड़ाए, किसी को लड़ाए, लेकिन किसी पूरी जाति को कटाक्ष करना, पूरी जाति के बारे में इस तरह की टिप्पणी करना, ये आपत्तिजनक है। जी
जी जी जी। कहा जा रहा है कि jdu के दूसरे ये नेता हैं जिन्होंने पूरे समुदाय को कटघरे में खड़ा किया है। इससे पहले देवेश चंद्र ठाकुर ने जो है यादवों और कुशवाहा को कटघरे में खड़ा किया था। अब अशोक चौधरी हैं, लेकिन कहा जा रहा है सर कि इस बार जो जिस तरह से के.सी.त्यागी जो है राष्ट्रीय प्रवक्ता पद से चले गए हैं, तो अगला जो है उम्मीदवार jdu में अशोक चौधरी हैं जिनका पत्ता साफ होने वाला है। और उसका कारण ये जो उनका बयान है, क्योंकि भूमिहारों की नाराज़गी मोल नहीं लेंगे nitishkumar.
जी, बहुत सारी बातें आपने सही कहा कि जदयू के जो सीतामढ़ी के सांसद हैं देवेश चंद्र ठाकुर, उन्होंने भी एक आपत्तिजनक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि मैं मुसलमानों, यादवों और कुशवाहा लोगों का काम ही नहीं करूंगा।
जी
ये भी बहुत आपत्तिजनक बयान था। आप पूरे क्षेत्र के सांसद हैं तो आप ऐसे कैसे कह सकते हैं किसी जाति और धर्म पर कि मैं उनका काम नहीं करूंगा? ये तो शोभा नहीं देता किसी भी सांसद को। उस समय भी उनके खिलाफ खास एक्शन नहीं हुआ था। अब इसमें आपने कहा कि हो सकता है अभी के.सी.त्यागी ने इस्तीफा दिया, उसका अगला नंबर अशोक चौधरी का हो, ये बात हो सकती है, लेकिन मुझे इसकी संभावना नहीं लगती, क्योंकि राजनीतिक हलकों में एक चर्चा ये भी चल रही है कि अशोक चौधरी ने जो कुछ कहा वो nitishkumar की सहमति से कहा। मतलब अशोक चौधरी का कंधा था मगर nitishkumar की बंदूक थी।
हम्म।
और उसके पीछे ये थियरी दी जा रही है कि nitishkumar आजकल lalan singh से नाराज़ चल रहे हैं, जो केंद्रीय मंत्री हैं, और nitishkumar को लग रहा है कि lalan singh हो सकता है भाजपा के साथ मिलकर कुछ खिचड़ी पका रहे हो, हो सकता है ऑपरेशन लोटस के तहत भाजपा इनको तोड़ दे जदयू को और lalan singh कुछ सांसदों को लेके भाजपा के साथ चले जाएं, ये भी बात आ रही है। तो लोगों का कहना है कि अशोक चौधरी के माध्यम से एक तरह से nitishkumar ने lalan singh पर ये हमला कराया है, क्योंकि जिस तरह से अब तक अशोक चौधरी की कुछ निंदा तक नहीं की nitishkumar ने, या उनको कुछ स्पष्टीकरण मांगा या कुछ उनको मतलब सीएम हाउस बुला के डांटा फटकारा गया, उससे नहीं लगता कि निकट भविष्य में अशोक चौधरी कैबिनेट से जाने वाले हैं। जी।
लेकिन राजनीति के जानकार लोग कहते हैं कि nitishkumar जो है वो बहुत राजनीति के माहिर खिलाड़ी हैं और उन्हें जब बलि लेनी होती है किसी की तो वो उसे कुछ कहते नहीं बल्कि पुचकारते हैं और चुप चुपचाप उनका जो है बलि कर दिया जाता है।
चुपचाप बलि दे देते हैं। नहीं नहीं, इसमें क्या शक है। देखिए, ये तो बिहार के राजनीतिक हलकों में एक पुरानी कहावत है कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे नीतीश ने ठगा नहीं। तो ये तो nitishkumar का ट्रैक रिकॉर्ड है। जॉर्ज फर्नांडिस ने nitishkumar को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई थी और बाद में जॉर्ज फर्नांडिस बैठे रहते थे होटल में और उनको nitishkumar से मिलने का समय नहीं मिलता था। वही हालत शरद यादव का हुआ, वही हालत आपको आरसीपी सिंह का हुआ। तो ये तो मतलब बहुत लंबी फहरिस्त है जिसमें nitishkumar ने ऐसा किया।
जी जी।
और इनका कुछ आरसीपी सिंह का भी वही हाल हुआ। एक समय आरसीपी सिंह और nitishkumar एकदम दो जिस्म एक जान लगते थे, क्या फिर उनका हाल हुआ। तो ये बात सही है कि nitishkumar किसी के हैं नहीं, और जब उनको लगेगा कि ashok choudhary उनके लिए एक राजनीतिक बोझ बन गए हैं, है ना, एक लायबिलिटी बन गए हैं, उस दिन ashok choudhary का भी पत्ता साफ होता है, ऐसा थोड़ा ही है। लेकिन अभी फ़िलहाल मुझे निकट भविष्य में ऐसा नहीं लग रहा है। जी
लेकिन ऐसे आपने कहा कि जिस दिन nitishkumar को लगेगा कि लायबिलिटी बन गए हैं, लेकिन बिहार की सियासत में मुझे लगता है कि ashok choudhary कोई ऐसा मायने नहीं रखते कि वो वोट बैंक का इजाफा करवा दें या किसी क्षेत्र में nitishkumar को या jdu को जीत दिलवा दें। ऐसी कोई उनकी सक्रियता और उस तरह का पावर तो है नहीं।
हाँ ठीक है, लेकिन एक दलित चेहरा के रूप में वो है नीतीश के पास। देखिए इसमें राजनीति में देखिए मतलब बिल्कुल ही जलेबी की तरफ <laughs> चीज़ होती है, मतलब एक घुमाव के अंदर इतनी सारी चीज़।
परसेप्शन।
अभी एक ये भी थियरी आ रही है कि ashok choudhary जब से श्याम रजक आ गए हैं जदयू में, ashok choudhary थोड़ा अनकंफर्टेबल हो गए हैं। उनको लगता है कि एक और दलित चेहरा आ गया है जदयू के पास, और एक तरह से उन पर एक nitishkumar ने विकल्प खोज दिया है कि ashok choudhary को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा तो उनकी जगह श्याम रजक को बैठा दिया जाएगा, है ना।
जी जी।
इसलिए ashok choudhary भी एक ये भी थियरी आ रही है कि वो कांग्रेस में लौटने का प्लान बना रहे हैं, घर वापसी, है ना, उसके लिए कांग्रेसी नेताओं से उनकी बातचीत चल रही है।
जी जी। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो इस राजनीति में इतना ज़्यादा अवसरवाद है, इतना दांव पेंच है, इतना तिकड़म है, इतना ये है कि कुछ भी कहना मुश्किल है। सभी लोग एक दूसरे के खिलाफ मतलब षड्यंत्र में लगे रहते हैं, एक दूसरे को लंगड़ी मारने में, टांग खिंचाई में। तो अभी देखिए एक जनता का मनोरंजन होता रहता है, निःशुल्क मनोरंजन, कर मुक्त मनोरंजन तो एक ठीक ही है।
रा, राजनीति इसी को कहते हैं कि आप हर चाल चलते रहिए और कब पता नहीं कौन सा चाल कामयाब हो जाए।
बिल्कुल। और ये तो हम लोग पाटलिपुत्र की धरती पर है ना, यहाँ तो ढाई हज़ार साल पहले भी यही हालत थी। उस समय चाणक्य यहाँ थे, है ना, साम दाम दंड भेद होता था, है ना।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
उस समय भी विषकन्याओं का सहारा लिया जाता था दुश्मनों को मरवाने के लिए।
<laughs> बिल्कुल। जी जी।
विषकन्या के एक चुम्बन से दुश्मन खलास हो जाता था।
जी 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 जी।
तो ये तो पाटलिपुत्र की ढाई हज़ार साल पुरानी परंपरा रही है, तो वो परंपरा कायम है अभी भी, पलटू राम के भी दरबार में कायम है, आगे भी कायम रहेगी।
हम्म हम्म।
जी
लगता है कि नालंदा का पूरा असर है, चाणक्य का पूरा असर है nitish kumar पर।
जी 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 बिल्कुल। nitish kumar भी तो कभी स्कूली छात्र रहे होंगे और इतिहास की पुस्तक पढ़े होंगे, तो नालंदा, चाणक्य, पाटलिपुत्र, चंद्रगुप्त, ये वो तो सब कुछ तो उनके घुट्टी में मिली होगी उनको। जी
हम्म, हम्म, हम्म। आ, आ, आपको लगता है कि lalan singh के बारे में जो कहा जा रहा है कि lalan singh से नाराज़गी है cm nitish की, लेकिन राजनीतिक हलकों में इस बात की भी चर्चा है कि lalan singh से nitish kumar कभी नाराज़ नहीं हो सकते और वो आज के तारीख में उनके सबसे ज़्यादा करीबी हैं।
नहीं, वही ना मैंने कहा कि करीबी को से दूरी बनने में कितना समय लगता है। एक से फर्नांडिस साहब भी nitish kumar के पूज्य थे, मार्गदर्शक थे, एक दिन शरद यादव भी थे, कभी लालू यादव भी बड़े भाई थे। जब महागठबंधन बनता है तो, तो लालू जी भी बड़े भाई हो जाते हैं nitish kumar के। बाद में ना जंगल राज की बात आती है, है ना। एक समय nitish kumar बीजेपी को कहते थे सभाओं में कि बीजेपी का मतलब बड़का झूठा पार्टी, अब उसी भाजपा की गोद में किलकारी मार रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो nitish kumar से कब कौन करीबी हो जाए, कब कौन दूर हो जाए, ये तो एकदम बदलते मौसम के समान है, है ना। जी
जी जी जी, हमसे बात करने के लिए शुक्रिया सर।
जी, आपका भी।
तो बिहार की सियासत में nitish kumar ऐसे खिलाड़ी हैं जो किसी भी पार्टी में हों हर जगह किलकारी मारते हैं और किसी भी नेता की बलि लेना हो तो उससे पहले किलकारी मारते हैं, यानी उनके दोनों हाथ में हमेशा लड्डू रहता है और इसीलिए शायद उन्हें बिहार की राजनीति का चाणक्य कहा जाता है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।